Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके लिए दो सिलाइयों का एक और डिज़ाइन लेकर आई हूँ, जिसे आप बेबी ड्रेसेस में भी बना सकते हो और आप इसे लेडीज़ कार्डिगन वगैरह में भी बना सकते हो और बेबी ब्लैंकेट वगैरह में भी बना सकते हो। ठीक है, तो बहुत आसान डिज़ाइन है, बहुत ही आसान तरीके से मैं आपको इसे बनाना बताने वाली हूँ। तो वीडियो के एंड तक आप जुड़े रहिएगा मेरे साथ। वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो आइए देखें फिर कैसे बनाएंगे हम इसे। तो इसे बनाने के लिए हम ऑड नंबर में फंदे ले लेंगे। यहाँ पर मैंने लिए हैं 21 स्टिचेस और डिज़ाइन को हम सीधी साइड से बनाना स्टार्ट करेंगे। तो क्या करेंगे हम, पहला फंदा हमारा उल्टा है तो हम इसे उल्टा करके स्लिप करेंगे, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा हम सीधा बनाएंगे, एक फंदा सीधा बनाएंगे, एक फंदा उल्टा बनाएंगे, एक फंदा सीधा बनाएंगे, एक फंदा उल्टा बनाएंगे। Knit one purl one, knit one purl one. इस तरह से हम पूरी रो को कंप्लीट कर लेंगे। और लास्ट वाला फंदा उल्टा। तो जब हम ऑड नंबर में फंदे लेते हैं तो हमारा पहला फंदा और लास्ट वाला फंदा सेम टू सेम आता है। ठीक है, तो पहला फंदा भी अगर आप सीधा करोगे तो लास्ट भी सीधा आएगा। यहाँ पर मैंने पहला फंदा उल्टा किया तो लास्ट वाला फंदा भी उल्टा आएगा। तो पहली रो में क्या किया हमने, एक सीधा एक उल्टा, एक सीधा एक उल्टा, इस तरीके से हमने बना लिया। अब आएंगे हम सेकंड रो में। पहला फंदा हमें सीधा दिख रहा है, इसको हम सीधा करके स्लिप कर लेंगे। उल्टे फंदे को हम उल्टा बनाएंगे, जैसे हम नॉर्मल फंदा बनाते हैं उल्टा। आप देखिएगा क्या करना है, धागा पीछे करेंगे, सीधे फंदे को हमें बैक लूप से सीधा बनाना है, उल्टे फंदे को उल्टा बनाना है, सीधे फंदे को बैक लूप से सीधा बनाना है। फिर से देखिएगा, उल्टे फंदे को हमें उल्टा बनाना है, सीधे फंदे को बैक लूप से सीधा बनाना है। उल्टा फंदा उल्टा, सीधा फंदा बैक लूप से सीधा।
अब लास्ट वाले फंदे को फ्रंट लूप से सीधा बनाएंगे। तो यहाँ पर ये हमारी सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब इन्हीं दो सिलाइयों को हमें बार बार रिपीट करते रहना है, बट हमें क्या करना है, हर सीधी सिलाई पे हमें सीधे फंदे को जो है शिफ्ट करना है। ठीक है, डिज़ाइन को हमें शिफ्ट कर लेना है। कैसे? सीधे फंदे के ऊपर हम उल्टे को ले आएंगे और उल्टे फंदे के ऊपर सीधे को ले आएंगे। बस ये हमें हर सीधी सिलाई में करना है और उल्टी सिलाई में हमें सीधे फंदे को बैक लूप से बनाना है। तो एक बार आप फिर से देखिएगा, ये पहला फंदा हमारा सीधा है, इस पहला फंदा हमारा उल्टा है, इसको हम सीधा करके स्लिप करेंगे। ठीक है, धागा आगे करेंगे और ये जो सीधा फंदा है इसके ऊपर अब हम उल्टा बनाएंगे। धागा पीछे, उल्टे फंदे को सीधा बनाएंगे, सीधे फंदे को उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे, उल्टे फंदे को सीधा बनाएंगे, सीधे फंदे को उल्टा बनाएंगे। ठीक है, सीधी रो हमें इस तरीके से कंप्लीट कर लेनी है। उल्टी रो में उल्टे फंदे को उल्टा बनाएंगे, पहला फंदा है इसलिए स्लिप कर लेंगे, धागा पीछे करेंगे, सीधे फंदे को बैक लूप से सीधा बनाएंगे, उल्टे फंदे को उल्टा बनाएंगे, सीधे फंदे को बैक लूप से सीधे बनाएंगे।
ये सेकेंड रो कंप्लीट हो गई। अब फिर से हम सीधी साइड में आएंगे और डिज़ाइन को शिफ्ट कर देंगे। क्या करेंगे, सीधे फंदे के ऊपर उल्टा ले आएंगे, इसको हम उल्टा करके स्लिप करेंगे, धागा पीछे करेंगे, उल्टे फंदे को सीधा बनाएंगे, सीधे फंदे को उल्टा बनाएंगे। उल्टे सिलाई में पहले फंदे को स्लिप करेंगे, धागा आगे करके उल्टे फंदे को उल्टा बनाएंगे और सीधे फंदे को बैक लूप से सीधा बनाएंगे। तो इन्हीं दो सिलाइयों को बार बार रिपीट करने से ये डिज़ाइन इस तरह से बनेगा। तो वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए thank you and bye bye.